Hello friends, मैं सोनम। आज हम लोग डिस्कस करेंगे intrinsic semiconductor. इसके full concept समझेंगे कि एक्चुअल में क्या होता है intrinsic semiconductor, इसके बैंड डायग्राम से और इसके स्ट्रक्चर से समझने की कोशिश करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। और अगर आपको मेरी मेहनत अच्छी लगे तो हमारा video लाइक करें और हमारे चैनल सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक नहीं किया है आपने, और अपने फ्रेंड्स रिलेटिव को सबको शेयर करें। तो आइए स्टार्ट करते हैं। जो intrinsic semiconductor होता है ये प्योर फॉर्म ऑफ सेमीकंडक्टर होता है, यानी कि जो ओरिजिनल फॉर्म होती है इसमें जब कोई हमने हमने अभी इसमें कोई इम्प्योरिटी नहीं मिलाई है। ये also known as pure semiconductor, इसी वजह से इसे हम प्योर सेमीकंडक्टर भी बोलते हैं। अनडोप्ड सेमीकंडक्टर इसमें यानी डोपिंग नहीं है। डोपिंग क्या होता है? इम्प्योरिटी को मिलाना। हमने इसमें कोई इम्प्योरिटी नहीं मिलाई, इसलिए हम इसको अनडोप्ड सेमीकंडक्टर भी बोलते हैं। इसको हम डिजेनरेटेड सेमीकंडक्टर भी बोलते हैं और I type semiconductor भी बोलते हैं, यानी कि इंट्रिंसिक टाइप सेमीकंडक्टर। ये प्योर फॉर्म होती है सेमीकंडक्टर की और इसकी कंडक्टिविटी होती है वो बहुत पुअर होती है। अब इसके क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर से देखते हैं। जब जीरो केल्विन पे, जीरो केल्विन पे जब है तो ये इसमें ये सिलिकॉन या जर्मेनियम हमने लिया है, कोई भी सेमीकंडक्टर, इसके आउटर मोस्ट ऑर्बिट में कितने फोर इलेक्ट्रॉन है। तो ये अपने आसपास आस पास के फोर इलेक्ट्रॉन से कोवेलेंट बॉन्डिंग बना लेता है। जीरो केल्विन पे सभी बॉन्ड कोवेलेंट, सभी कोवेलेंट बॉन्ड स्ट्रांगली बाइंड हैं, ठीक। अभी कोई भी बॉन्ड टूटा हुआ नहीं है, ठीक। सभी अपने आसपास के बॉन्ड से, आसपास के इलेक्ट्रॉन से बॉन्डिंग कर, कर, कर लेते हैं। तो अब क्या होता है इस स्टेट में, जब टेम्परेचर हमारा कितना है जीरो केल्विन, तो कंडक्शन बैंड में कोई भी इलेक्ट्रॉन फ्री होके नहीं पहुंच पाता, क्योंकि बॉन्ड, बॉन्ड कोवेलेंट बॉन्डिंग है और बॉन्ड नहीं टूट पाता है। जो बॉन्ड है वो बॉन्ड है वो यहाँ पे टूट नहीं पाता है। तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन और होल फ्री नहीं हो पाते हैं। होल, होल क्या होता है, जब इलेक्ट्रॉन यहाँ से कोई भी बॉन्ड टूटता है तो इलेक्ट्रॉन फ्री होके किसमें पहुंच जाता है, कंडक्शन बैंड में। एनर्जी अगर इसको सफिशिएंट एनर्जी मिल जाती है तो इसमें कहाँ पहुंच जाता है, कंडक्शन बैंड में। और जो वैकेंसी क्रिएट होती है यानी कि lack of lack of electron, यानी कि डिफिशियंसी ऑफ इलेक्ट्रॉन, उसको हम बोलते हैं होल। तो जीरो केल्विन पे क्या होता है, कोई भी बॉन्ड नहीं टूटता है तो कोई भी इलेक्ट्रॉन इसमें कंडक्शन बैंड में फ्री होके नहीं पहुंच पाता है, यानी कि कोई भी चार्ज कैरियर यहाँ नहीं पहुंच पाता है कंडक्शन बैंड में। यहाँ पर जब कोई चार्ज कैरियर नहीं होगा, वैलेंस बैंड में भी कोई होल नहीं होंगे, क्योंकि ना तो इलेक्ट्रॉन वहाँ पहुंचा है कंडक्शन बैंड में कि नहीं टूटी है कोवेलेंट बॉन्डिंग की। इसलिए जो सेमीकंडक्टर होता है जीरो केल्विन पे किसकी तरह काम करता है, इंसुलेटर की तरह, क्योंकि कोई भी चार्ज कैरियर ही नहीं होता है फ्री, ना तो यहाँ इलेक्ट्रॉन है, ठीक, ना होल है, कि सब किसमें बॉन्ड बना हुआ है, अभी टूटे ही नहीं इलेक्ट्रॉन और होल।
इलेक्ट्रॉन है ना होल है, यानी कि कोई चार्ज कैरियर ही नहीं है। अब आप चाहे कितनी इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रिक फ़ील्ड दे दो, आप कुछ भी दे दो, जब चार्ज कैरियर ही नहीं है तो फ्लो क्या करेगा? ना इलेक्ट्रॉन है ना होल है। करंट दोनों की वजह से कंस्टिट्यूट करता है, इलेक्ट्रॉन की वजह से भी करंट फ्लो होता है और होल की वजह से भी करंट फ्लो होता है। हमने बताया था जो इलेक्ट्रॉन की वजह से करंट फ्लो होता है, अगर इलेक्ट्रॉन इस डायरेक्शन में फ्लो कर रहे हैं तो करंट अपोजिट डायरेक्शन में फ्लो होगा, लेकिन होल के होल जिस डायरेक्शन में फ्लो करते हैं करंट भी उसी डायरेक्शन में फ्लो करता है। तो क्या होता है, जब कोई चार्ज कैरियर ही नहीं है, ठीक, तो क्या होगा, कहाँ से करंट फ्लो होगा? अभी जब देखो जीरो केल्विन है ना, हमारे कोवेलेंट बॉन्ड ही नहीं टूटे, ना तो इलेक्ट्रॉन है हमारे पास ना होल है, तो क्या होता है, कोई चार्ज कैरियर नहीं फ्लो होता है। इसीलिए हम कहते हैं जो सेमीकंडक्टर होता है हमारा जीरो केल्विन पे कैसे काम करता है, एक इंसुलेटर की तरह काम करता है, ना तो इलेक्ट्रॉन है ना ही होल है। तो आप चाहे कितनी भी इलेक्ट्रिक फील्ड दे दो, कुछ भी दे दो, कोई करंट फ्लो नहीं होगा, ठीक। इसीलिए कहते हैं इसकी जो कंडक्टिविटी होगी इस टाइम जीरो केल्विन पे कोई कुछ भी नहीं होगी, जीरो होगी। कंडक्टिविटी क्या होता है कि कितना करंट फ्लो हो रहा है, मतलब कंडक्टिविटी बढ़ती है तो करंट भी फ्लो होना बढ़ता है। कंडक्टिविटी एक्चुअली में मेजर होती है कि कितना करंट फ्लो हो रहा है, नहीं तो जब कोई कंडक्टिविटी कोई कंडक्टिविटी नहीं होगी क्योंकि कोई चार्ज कैरियर ही नहीं होते हैं, इसलिए ये ये क्वेश्चन कई बार पूछा जा सकता है। At zero kelvin semiconductor work as an insulator, ये लिखा है zero kelvin all valence electron are in perfect covalent bonding, सभी परफेक्ट कोवेलेंट बॉन्डिंग होते हैं, कोई भी बॉन्ड नहीं टूटता है, कोई चार्ज कैरियर फ्री नहीं होते हैं, इसलिए intrinsic semiconductor होता है जीरो केल्विन पे एक परफेक्ट इंसुलेटर की तरह काम करता है। अब हमने मान लिया टेम्परेचर बढ़ाना स्टार्ट किया, जीरो से हम उसे और बढ़ाया सौ, दो सौ, तीन सौ केल्विन पे ले, यानी कि हम जब रूम टेम्परेचर पे ले आते हैं, रूम टेम्परेचर पे इतनी सफिशियंट एनर्जी होती है कि कुछ कोवेलेंट बॉन्ड बॉन्ड टूटने लगते हैं, ठीक। अब लेकिन एक बात ध्यान रखना, सारे बॉन्ड नहीं टूट जाते हैं एक बार में। जैसे जैसे हम एनर्जी बढ़ाते हैं, थर्मल एनर्जी यानी कि रूम टेम्परेचर पे जो एनर्जी होती है उस पर कुछ बॉन्ड टूटने लगते हैं। कि एनर्जी का डिस्ट्रीब्यूशन इस तरह से होता है वैलेंस बैंड के अंदर कि ओवरऑल टेम्परेचर तो कांस्टेंट रहता है, आपने 300 केल्विन लाए, लेकिन कहीं पर ज़्यादा होता है एनर्जी का डिस्ट्रीब्यूशन, कहीं ज़्यादा तो कम है कहीं कम, तो कुछ बॉन्ड टूट जाते हैं और कुछ नहीं टूटते। ये प्रोसेस कंटिन्यूसली चलती रहती है, कभी कुछ कुछ टूटे फिर कुछ टूटे फिर कुछ, ऐसा नहीं होता कि एक बार में सारे टूट जाएं, ठीक। तो कुछ कोवेलेंट बॉन्ड टूटते हैं, जैसे मान लो अभी हमने यहाँ पे एक ये वाला बॉन्ड टूट गया, ये वाला एक हमारा ये टूट गया, एक हमारा ये वाला टूट गया, ठीक, तीन टूट गए, तो एक इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन यहाँ फ्री हुआ और एक होल यहाँ पे क्रिएट हुआ, एक इलेक्ट्रॉन और एक होल, यहाँ पर भी एक इलेक्ट्रॉन होल, ठीक, एक इलेक्ट्रॉन और होल, यानी कि अब इलेक्ट्रॉन और होल क्या हुआ, जनरेट हुआ। जब हमारा कोवेलेंट बॉन्ड टूटा तो इलेक्ट्रॉन और होल जनरेट हुआ।
अब बैलेंस बैंड में से अब क्या हुआ, यहाँ से इलेक्ट्रॉन किसमें फ्री होके कंडक्शन बैंड में पहुँच गया। जब हमने रूम टेम्परेचर दिया, देखो बीच में तो कोई स्टेट नहीं है, ठीक है, इतनी जब सफिशिएंट एनर्जी मिल जाएगी कि ये कंडक्शन बैंड में पहुँच जाए, तो यहाँ से इलेक्ट्रॉन हमारा कंडक्शन बैंड में पहुँच गया। और यहाँ पर जो वैकेंसी क्रिएट हुई उसे हम बोलते हैं होल। तो यहाँ पर क्या हो गया, वैलेंस बैंड में क्या मिला हमें, होल। तो इसी तरह से मान लो ये एक और टूट गया, ये यहाँ पहुँच गया, ठीक है, तो इससे हमें क्या मिला, एक इसकी वैकेंसी जो क्रिएट हुई वो हमें मिला होल। फिर से एक पहुँच गया कंडक्शन बैंड में। तो इस तरह से कोवेलेंट बॉन्ड टूटते हैं और क्या होता है, जो इलेक्ट्रॉन है वो कंडक्शन बैंड में पहुँचते हैं तो वैलेंस बैंड में क्या होल क्रिएट होते हैं। ये किसमें होता है, रूम टेम्परेचर पे, जब इतनी सफिशिएंट एनर्जी हो जाती है कि कुछ कोवेलेंट बॉन्ड टूटने लगते हैं, यानी कि 300 केल्विन पे इतना होता है कि कुछ कोवेलेंट बॉन्ड टूटते हैं तो चार्ज कैरियर क्रिएट होते हैं। अब इलेक्ट्रॉन जब फ्री होंगे तो करंट फ्लो होगा, ठीक है, जब चार्ज कैरियर होंगे तो क्या होगा, करंट का फ्लो होगा। यानी कि रूम टेम्परेचर पर जो सेमीकंडक्टर होगा इसमें कुछ इसकी कंडक्टिविटी थोड़ी होगी, कंडक्टिविटी बढ़ेगी क्योंकि चार्ज कैरियर होंगे तो इसमें कुछ करंट फ्लो होगा। लेकिन इसकी जो सेमीकंडक्टर होता है प्योर सेमीकंडक्टर होता है, यानी कि जब इसमें हम कोई डोपिंग नहीं मिलाते हैं तो इसकी कंडक्टिविटी जो होती है वो कुछ कम होती है, पुअर होती है, ज़्यादा अच्छी नहीं होती। When a covalent bond is broken it will create one electron और वन होल। जब कोवेलेंट टूटा एक इलेक्ट्रॉन क्रिएट हुआ एक होल। यानी intrinsic semiconductor always N equal to P, हमेशा जितने भी इलेक्ट्रॉन होंगे उतने ही होल होंगे, क्योंकि जैसे ही एक कोवेलेंट बॉन्ड टूटता है एक इलेक्ट्रॉन होता है क्या, या वैलेंस बॉन्ड से कंडक्शन बैंड में पहुँचता है तो एक इलेक्ट्रॉन यहाँ होता है फ्री इलेक्ट्रॉन और एक यहाँ होल, यहाँ क्या होता है होल क्रिएट हो जाता है। तो हमेशा जितने इलेक्ट्रॉन होंगे उतने ही होल होंगे। जो intrinsic semiconductor होता है उसमें हमेशा जितने एन होते हैं उतने ही पी होते हैं, और ये किसके बराबर होता है एन आई, यानी कि इंट्रिंसिक कैरियर कंसंट्रेशन। मेन चीज़ यही है समझने के लिए, नंबर उतने ही इलेक्ट्रॉन होते हैं उतने ही होल होते हैं, किसके बराबर होते हैं, और ये किसके बराबर होते हैं इंट्रिंसिक कैरियर कंसंट्रेशन, इसको बोलते हैं intrinsic carrier concentration N I. जितने इलेक्ट्रॉन होंगे उतने ही होल होंगे किसमें, intrinsic semiconductor. लेकिन जब आप एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर पढ़ोगे तो वहाँ पर क्या होता है, हम इम्प्योरिटी मिला देते हैं, डोपिंग कर देते हैं, या तो एन टाइप के चार्ज कैरियर बढ़ा देते हैं या पी टाइप के चार्ज कैरियर बढ़ाते हैं, तो वहाँ पे एक डोनर लेवल एक एक्सेप्टर लेवल भी आ जाती है, तो वहाँ आयोनाइजेशन होता है, तो वहाँ पे कुछ आयन भी फिर होते हैं, ठीक है। तो वहाँ पे ये नहीं कि इलेक्ट्रॉन और होल ही जनरेट होते हैं, ठीक, इलेक्ट्रॉन के साथ एक पॉजिटिव आयन और होल के साथ एक निगेटिव आयन जनरेट होता है। लेकिन जो intrinsic semiconductor होता है उसमें हमेशा ये बात ध्यान रखना, हमेशा एन इक्वल टू पी होगा या और किसके इक्वल होगा एन एन आई, यानी कि इंट्रिंसिक कैरियर कंसंट्रेशन। अब ये जो इलेक्ट्रॉन यहाँ पहुँच जाते हैं ये यहीं नहीं बने रहते हैं, ठीक, ये यहाँ से क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन की क्या टेंडेंसी होती है, ये चाहता है इलेक्ट्रॉन इसे वो होल देखे तो होल के साथ क्या कंबाइन हो जाता होना चाहता है। इसी तरह होल भी इलेक्ट्रॉन को ट्रैप करना चाहता है, कंबाइन हो जाए, तो ये कुछ देर तक यहाँ रहने के बाद ये फिर से क्या होते हैं, होल के साथ कंबाइन होना चाहते हैं, ठीक है। जब ये कंडक्शन बैंड से बैलेंस बैंड में आते हैं, फिर से कंबाइन होते हैं, तो इनके बीच का जो एनर्जी डिफरेंस होता है, ठीक है, वो जो एनर्जी क्रिएट होती है वो किसके, हीट और लाइट के फॉर्म में क्रिएट होती है, हीट और लाइट के लाइट के फॉर्म में क्रिएट होती है, तो ये आके इसके साथ कंबाइन हो जाते हैं। तो जब कोई कोवेलेंट बैंड बॉन्ड टूटता है, ठीक है, सबसे पहले क्या हुआ था, टूटा था कोवेलेंट बॉन्ड, कोवेलेंट बॉन्ड टूटा, उसके बाद इलेक्ट्रॉन होल फ्री हुए, ठीक है, इलेक्ट्रॉन कंडक्शन बैंड में पहुँचा और बैलेंस बैंड में होल है, तो उसके बाद फिर से जब इलेक्ट्रॉन और होल कंबाइन होंगे, इस पूरे टाइम को हम बोलते हैं रिकॉम्बिनेशन टाइम। के अंदर बॉन्ड के टूटने से इलेक्ट्रॉन और होल फ्री हुए, होने के बाद दोबारा फिर से कंबाइन होते हैं, इस पूरे टाइम को हम बोलते हैं recombination time. When covalent bond breaks, it will generate equal number of electron and hole. This is called generation of electron hole pair. ये जो generation of electron hole pair है intrinsic semiconductor के लिए ही डिफाइन है, ठीक है। intrinsic semiconductor में क्या होता है, जनरेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन, जब भी कोवेलेंट बॉन्ड टूटता है इतने इलेक्ट्रॉन उतने ही होल क्रिएट होते हैं, इसलिए इसे हम बोलते हैं generation of electron hole pair. During the recombination free electron and hole will disappear and covalent bond is created. फिर से रिकम्बाइन हो जाते हैं तो इलेक्ट्रॉन और होल क्या होते हैं, डिसअपियर हो जाते हैं और फिर से कोवेलेंट बॉन्ड क्रिएट हो जाता है। During the combination free electron will be falling from conduction band to valence band and the difference of energy dissipated in the form of heat and light. अगर कोई सिलिकॉन जर्मेनियम आप ये मटेरियल यूज कर रहे हो तो इनमें क्या होता है, 99% जो एनर्जी डिफरेंस होता है वो हीट के फॉर्म में निकलता है और 1% लाइट के फॉर्म में। लेकिन जो और होते हैं, अगर आप गैलियम आर्सेनाइड वगैरह यूज़ करोगे, गैलियम फॉस्फाइड जो आप एलईडी में यूज़ करते हो, उसका प्रिंसिपल यही होता है कि उसमें जो जब कंडक्शन बैंड से वैलेंस बैंड में फॉल करते हैं इलेक्ट्रॉन, तो क्या होता है, जो एनर्जी होती है वो 99% लाइट के फॉर्म में निकलती है, 1% हीट के फॉर्म में, इसीलिए उसे हम लाइट इमिटिंग डायोड इन सब में यूज़ करते हैं। लेकिन जो सिलिकॉन जर्मेनियम होते हैं इनमें 99% लगभग रहती है हीट के फॉर्म में और 1% लाइट के फॉर्म में। अब इंट्रिंसिक कंडक्टिविटी देख लेते हैं। कंडक्टिव intrinsic semiconductor क्या होती है, सिग्मा आई है। सिग्मा आई का मतलब इंट्रिंसिक कंडक्टिविटी। कंडक्टिविटी हमने बताया था क्या होता है, एन क्यू म्यू, सेमीकंडक्टर की कंडक्टिविटी हमने क्या पढ़ी थी, N Q mu N plus P Q mu P, यानी कि इलेक्ट्रॉन की कंसंट्रेशन, चार्ज और मोबिलिटी, और होल की कंसंट्रेशन, चार्ज और मोबिलिटी, हमारी कंडक्टिविटी होती है। लेकिन अब intrinsic semiconductor हमने इससे पहले प्योर मतलब एक सेमीकंडक्टर के लिए, जनरल सेमीकंडक्टर के लिए पढ़ी थी, अब हम प्योर सेमीकंडक्टर के लिए पढ़ते हैं intrinsic semiconductor.
प्योर सेमीकंडक्टर हमने क्या बताया था, जो एन होते हैं वही इक्वल टू पी के होते हैं, वही एन आई के होते हैं, यानी कि इलेक्ट्रॉन होल किसके इक्वल होते हैं, इंट्रिंसिक कैरियर कंसंट्रेशन। तो एन और पी की जगह हम इसमें क्या एन आई रख सकते हैं। तो इंट्रिंसिक कंडक्टिविटी सिग्मा आई की जगह हमने एन की जगह हमने क्या रख दिया, एन आई, पी की जगह भी रख दिया एन आई, तो हमारा हो गया sigma I equal to N I Q mu N plus mu P. तो ये हमारी होगी इंट्रिंसिक कंडक्टिविटी। अब जो सिग्मा आई है, इसमें देखो सिग्मा आई यानी कि कंडक्टिविटी है, जो इंट्रिंसिक कंडक्टिविटी है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है इंट्रिंसिक कैरियर कंसंट्रेशन के। लेकिन जो इंट्रिंसिक कैरियर कंसंट्रेशन होती है वो टेम्परेचर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है, ठीक है। और कैसे होती है, T power three by two, यानी कि नॉन लीनियर वेरिएशन होता है। इसलिए अब इंट्रिंसिक कंडक्टिविटी टेम्परेचर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, non linear variation T power three by two से, तो कंडक्टिविटी भी हो जाएगी क्योंकि कंडक्टिविटी इंट्रिंसिक कंडक्टिविटी के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। तो conductivity increases with temperature as a non linear variation. जो कंडक्टिविटी है टेम्परेचर के साथ कैसे बढ़ती है, नॉन लीनियर वेरिएशन के साथ। अब इंट्रिंसिक रजिस्टिविटी क्या होती है, हमने बताया था रजिस्टिविटी और कंडक्टिविटी में क्या होता है, रेसिप्रोकल रिलेशन होता है। रजिस्टिविटी क्या होती है, वन अपॉन कंडक्टिविटी, अगर इंट्रिंसिक है तो रो आई और सिग्मा आई हो जाएगा। और सिग्मा आई कंडक्टिविटी क्या है, हमने अभी निकाली N I Q Q mu N plus mu P. And unit क्या होती है, ओम सेंटीमीटर। अब इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर की जो डिसएडवांटेज है वो यही है कि इसकी कंडक्टिविटी बहुत कम होती है, इसीलिए हम इसमें क्या करते हैं, डोपिंग करते हैं, यानी कि इम्प्योरिटी मिलाते हैं। किसके लिए, कंडक्टिविटी बढ़ाने के लिए। इम्प्योरिटी मिलाने का मतलब क्या है, डोपिंग, क्योंकि हमने बताया इसमें चार्ज कैरियर बढ़ा देते हैं, या तो इलेक्ट्रॉन बढ़ा देंगे या होल बढ़ा देंगे। एन टाइप की इम्प्योरिटी मिलाएंगे तो इलेक्ट्रॉन ज़्यादा बढ़ जाएंगे, पी टाइप की मिलाएंगे तो होल बढ़ जाएंगे। तो हम बहुत ज़्यादा इम्प्योरिटी मिला के क्या करेंगे, उसकी कंडक्टिविटी बढ़ा देंगे। जब चार्ज कैरियर ज़्यादा बढ़ जाएंगे तो क्या होगा, उनकी कंडक्टिविटी बढ़ जाएगी। इसलिए जो इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर होते हैं इनकी कंडक्टिविटी बहुत ही ज़्यादा कम होती है, इसलिए इनकी प्रैक्टिकल इनकी कोई एप्लीकेशन नहीं होती। तो प्रैक्टिकली जब यूज़ करते हैं तो हम इसमें क्या डोपिंग मिला के यूज़ करते हैं। इससे नेक्स्ट video में हम लोग ने अभी नेक्स्ट video में तो खैर इसके क्वेश्चन डिस्कस करेंगे हम इंट्रिंसिक सेमीकंडक्टर के, उसके बाद उसकी नेक्स्ट video में हम लोग एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर डिस्कस करेंगे कि उसमें क्या होता है, कैसे डोपिंग मिलाते हैं, तो उसकी कंडक्टिविटी कैसे बढ़ती है, कौन-कौन सी डोपिंग मिला, कौन-कौन सी किस तरह की डोपिंग की जाती है, एन टाइप की कर सकते हैं, पी टाइप की कर सकते हैं, कौन-कौन से एलिमेंट हम किस कैसे यूज़ करते हैं, वो सब हम नेक्स्ट video में डिस्कस करेंगे। तो धन्यवाद, पढ़ते रहिए और अपने एग्ज़ाम की प्रिपरेशन करते रहिए। आप गेट का एग्ज़ाम की अभी के अभी से प्रिपरेशन करेंगे तब आप उसमें एक बेहतर स्कोर कर पाएंगे। तो स्टार्ट पढ़ते रहिए आप लोग, और अगर कोई प्रॉब्लम हो तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कीजिए, मैं कोशिश करूँगी कि उस आपकी प्रॉब्लम को सॉल्व करने की। Thank you, मिलते हैं नेक्स्ट video में। पढ़ते रहिए, अपने सपनों को जिंदा रखिए।